Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और आज हम एक नया वीडियो फिर से लेके आ गए हैं आप सभी के सामने। और आज हम फिर से अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं ट्वेंटी क्वेश्चंस के ऊपर। तो उम्मीद है कि आप सभी की तैयारी अच्छी हो रही होगी और आप सभी स्वस्थ होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ शेयर भी कर दें। तो जैसा कि कल एक साथी का कमेंट आया था कि सर जो प्रिंट है वो थोड़ा सा, मतलब जो प्रिंट का फाउंट है तो वो कम है, इसलिए आज हमने इसको थोड़ा और जूम कर लिया है। उम्मीद है कि अब ये अच्छे से दिख रहा होगा। तो चलिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। भाषा कक्षाओं में गुणवत्तापूर्ण शिक्षण का मुख्य पहलू क्या है? ऑप्शन नंबर वन है कार्यों और स्थितियों का प्रभार संभालने के लिए शिक्षण रणनीतियाँ। ऑप्शन नंबर टू है विद्यार्थियों के प्रभाव, प्रेरणा और संज्ञान की अनदेखी करना। ऑप्शन नंबर थ्री है मचान कार्यप्रणाली और कार्य पूरा करने में सहायता करने से बचना। ऑप्शन नंबर फोर्थ है न्यूनतम स्पष्टीकरण और सीमित मॉडलिंग प्रदान करना। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, कार्य और स्थितियों का प्रभार संभालने के लिए शिक्षण रणनीतियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ऑटिस्टिक सिंड्रोम विकार जैसी विकलांगता वाले युवा वयस्कों के लिए वयस्क बनने पर सबसे बड़ी चुनौती क्या है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है दोस्त बनाना, ऑप्शन नंबर सेकंड है नौकरी ढूंढना, ऑप्शन नंबर थर्ड है परिवार के साथ बाहर जाना, ऑप्शन नंबर फोर्थ है नई चीज़ें सीखना। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा नौकरी ढूंढना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो स्वतंत्र समूहों के माध्यमों के बीच सार्थक अंतर है या नहीं, यह निर्धारित करने के लिए किस सांख्यिकीय परीक्षण का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है एनोवा, ऑप्शन नंबर सेकंड है प्रतिगमन विश्लेषण, ऑप्शन नंबर थर्ड है काई वर्ग परीक्षण और ऑप्शन नंबर फोर्थ है टी परीक्षण। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ टी परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभावी संचार के लिए साझा अर्थगत आधार का होना क्यों महत्वपूर्ण है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है यह सामाजिक संपर्क और स्पष्ट संचार को सुगम बनाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड है यह वाक में व्याकरणिक शुद्धता सुनिश्चित करता है। ऑप्शन नंबर थर्ड है यह वाक्यों की वाक्य रचना को समझने में मदद करता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ है यह आलंकारिक भाषा और विस्तृत विवरण के उपयोग की सुविधा देता है। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यह सामाजिक संपर्क और स्पष्ट संचार को सुगम बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ऑटिज्म से पीड़ित व्यक्ति के लिए कौन सा कौशल विशेष रूप से कठिन होता है जिससे उनके लिए आत्मनिर्भर रूप से रहना कठिन हो जाता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है समस्या समाधान और योजना। ऑप्शन नंबर सेकंड है सामाजिक बनना। ऑप्शन नंबर थर्ड है ड्राइविंग। ऑप्शन नंबर फोर्थ है खाना बनाना। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा समस्या समाधान और योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन से व्यवहार किसी विद्यार्थी में निम्न मानसिक दक्षता का संकेत दे सकते हैं? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है शैक्षिक उपलब्धियों में उत्कृष्टता। ऑप्शन नंबर सेकंड है कक्षा की गतिविधियों में सक्रिय रूप से भाग लेना। ऑप्शन नंबर थर्ड है याद की गई जानकारी बार बार भूल जाना। ऑप्शन नंबर फोर्थ है प्रबल आत्मविश्वास प्रदर्शित करना। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, याद की हुई जानकारी बार बार भूल जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन सी शिक्षण पद्धति विद्यार्थी केंद्रित शिक्षा पर बल देती है जहां प्रशिक्षक व्याख्याता के बजाय मददकर्ता के रूप में कार्य करता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है पूछताछ आधारित अधिगम। ऑप्शन नंबर सेकंड है प्रत्यक्ष अनुदेश। ऑप्शन नंबर थर्ड है पारंपरिक शिक्षण। ऑप्शन नंबर फोर्थ है व्याख्यान आधारित अनुदेश। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, पूछताछ आधारित अधिगम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अलग अलग शब्दों को जोड़कर वाक्य किस प्रकार बनता है, इसका अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वाक्य विन्यास। ऑप्शन नंबर सेकंड है शब्दार्थ विज्ञान। ऑप्शन नंबर थर्ड है संकेत प्रयोग विज्ञान। ऑप्शन नंबर फोर्थ है ध्वनि विज्ञान। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा वाक्य विन्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, केंद्रीय प्रवृत्ति की वह माप क्या है जो किसी आंकड़ा समुच्चय में सबसे अधिक बार आने वाले मान को दर्शाती है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है परिसर, ऑप्शन नंबर सेकंड है माध्य, ऑप्शन नंबर थर्ड है बहुलक और ऑप्शन नंबर फोर्थ है माध्यिका। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड बहुलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम की प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी के समझ का मूल्यांकन करने और सुधार के लिए प्रतिपुष्टि प्रदान करने के लिए किस प्रकार के आंकलन का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है योगात्मक आंकलन, ऑप्शन नंबर सेकंड है नैदानिक आंकलन, ऑप्शन नंबर थर्ड है प्रमाणिक आंकलन और ऑप्शन नंबर फोर्थ है रचनात्मक आंकलन। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा रचनात्मक आंकलन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हर्बर्टियन पांच चरण प्रणाली में निम्नलिखित में से किस चरण में पूर्व विचारों से तुलना और उनकी समानताओं एवं अंतरों पर विचार शामिल है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है सामान्यीकरण, ऑप्शन नंबर सेकंड है संगत संगम, ऑप्शन नंबर थर्ड है अनुप्रयोग, ऑप्शन नंबर फोर्थ है प्रस्तुति। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड संगम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which of the following is not among S A C B five commonplace of curriculum? तो यहाँ ऑप्शन नंबर फर्स्ट है टीचर, ऑप्शन नंबर सेकंड है गवर्नमेंट, ऑप्शन नंबर थर्ड है curriculum making, option number fourth है स्टूडेंट। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा option number second government. Next question देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा शास्त्र का मूल नहीं है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है शैक्षिक दर्शन, ऑप्शन नंबर सेकंड है शैक्षिक इतिहास, ऑप्शन नंबर थर्ड है शैक्षिक प्रौद्योगिकी, ऑप्शन नंबर फोर्थ है शैक्षिक मनोविज्ञान। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड शैक्षिक प्रौद्योगिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। किशोरावस्था व विकासात्मक कार्य निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है लिंग भेद और यौन शालीनता सीखना, ऑप्शन नंबर सेकंड है सामान्य खेलों के लिए आवश्यक शारीरिक कौशल सीखना, ऑप्शन नंबर थर्ड है पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिका प्राप्त करना, ऑप्शन नंबर फोर्थ है वृद्ध अभिभावकों के साथ समायोजन। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिका प्राप्त करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हम उस परीक्षण को क्या कहते हैं जो यह जानकारी प्रदान करती है कि रूथ ने उस परीक्षण में भाग लेने वाले साठ प्रतिशत लोगों से बेहतर प्रदर्शन किया है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट है नैदानिक परीक्षण, ऑप्शन नंबर सेकंड है निकष संदर्भित परीक्षण, ऑप्शन नंबर थर्ड है मानक संदर्भित परीक्षण, ऑप्शन नंबर फोर्थ है एकीकृत परीक्षण। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा थर्ड मानक संदर्भित परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
महिला शिक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, विश्व की निरक्षर जनसंख्या में आधी भागीदारी महिलाओं की है। ऑप्शन नंबर सेकंड, प्राथमिक विद्यालय का प्रत्येक अतिरिक्त वर्ष लड़कियों को हिंसा के प्रति अधिक सुभेद बनाता है। ऑप्शन नंबर थर्ड, वैश्विक स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों में लड़कों की तुलना में अधिक लड़कियां माध्यमिक विद्यालयों में जाती है। ऑप्शन नंबर फोर्थ, शहरी लड़कियों की तुलना में ग्रामीण लड़कियों के विद्यालय न जाने की संभावना दो गुनी रहती है। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ कि शहरी लड़कियों की तुलना में ग्रामीण लड़कियों के विद्यालय न जाने की संभावना दो गुनी रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अनुकरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, अनुकरण में प्रतिस्पर्धात्मक अवयव होता है जिसका लक्ष्य जीतना होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड है, यह रचनावादी अधिगम एवं शिक्षण के सिद्धांत का अनुसरण करता है। ऑप्शन नंबर थर्ड है, अनुकरण आलोचनात्मक और मूल्यांकनात्मक सोच के उपयोग को बढ़ाता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ है, अनुकरण अनुभव अनुभवात्मक अधिगम का एक रूप है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अनुकरण में प्रतिस्पर्धात्मक अवयव होता है जिसका लक्ष्य जीतना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वाचन वैकल्य के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सत्य नहीं है? तो यहाँ ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, वाचन वैकल्य बुद्धिमत्ता की कमी के कारण होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड, वाचन वैकल्य भाषा आधारित अधिगम अशक्तता है। ऑप्शन नंबर थर्ड, वाचन वैकल्य व्यक्ति को जीवन भर प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ, वाचन वैकल्य से पीड़ित लोगों को विशिष्ट भाषा कौशल विशेषकर पढ़ने में कठिनाई होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वाचन वैकल्य बुद्धिमत्ता की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के व्यवहारवादी एवं सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांतों के बीच सहमति का बिंदु नहीं है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, व्यवहार की अपनी व्याख्या में वे पुनर्बलन और दंड की अवधारणा को शामिल करते हैं। ऑप्शन नंबर सेकंड, वे सहमत हैं कि अधिगम को बढ़ावा देने के लिए प्रतिपुष्टि महत्वपूर्ण है। ऑप्शन नंबर थर्ड, वे पर्यावरण और व्यक्तिगत कारकों के वर्णन के तरीके पर सहमत हैं। ऑप्शन नंबर फोर्थ है, वे सहमत हैं कि अनुभव अधिगम का एक महत्वपूर्ण कारण है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, वे पर्यावरण और व्यक्तिगत कारकों के वर्णन के तरीके पर सहमत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का हम लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो यहाँ पे आप पाठ्यचर्या में भाषा का निम्नलिखित में से कौन सा मूल सिद्धांत गलत है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है, भाषा का विकास मुख्य रूप से भाषा कक्षा शिक्षण में शब्दावली और व्याकरण पर अभ्यास के माध्यम से होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड है, भाषा अधिगम को बेहतर बनाने का माध्यम है। ऑप्शन नंबर थर्ड है, संज्ञानात्मक विकास में भाषा एक पूर्वापेक्षा है। ऑप्शन नंबर फोर्थ है, भाषा संज्ञानात्मक विकास में योगदान देती है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, भाषा का विकास मुख्य रूप से भाषा कक्षा शिक्षण में शब्दावली और व्याकरण पर अभ्यास के माध्यम से होता है। तो ये गलत है। तो आज के हमने अपने इस वीडियो में बीस क्वेश्चन कवर किए हैं। उम्मीद है कि आप सभी को समझ आए होंगे और आपको साथ ही साथ ये भी पता चल रहा होगा कि आपकी तैयारी किस लेवल की है, क्योंकि ये हम वही क्वेश्चन कर रहे हैं जो पीछे पेपर में आ चुके हैं। तो आज का हमारा ये वीडियो था जो पांचवा वीडियो है और हमने बीस बीस क्वेश्चन के पांच वीडियो कवर कर लिए हैं। तो हमारे टोटल हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। उम्मीद है कि आप सभी को हमारे ये वीडियो अच्छे लग रहे होंगे और पसंद आ रहे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतर हो रही होगी। और अगर आप ऐसे और भी वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको लग रहा है कि इन क्वेश्चन की वजह से आपकी जो तैयारी है और भी बेहतर हो रही है तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में अपने उन सभी साथियों के साथ भी शेयर करें जो special educator बनने की तैयारी कर रहे हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you.